आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं कि मुलायम हलवा कैसे बनाते हैं जो कि जिनका मुव में थोड़ा सा छाले हो जाते हैं या दर्द होता है गले में नहीं खा पाते हैं तो वो मुलायम हलवा जो कि आराम से खाय जासे वो कैसे बनाते हैं तो आईए सबसे पहले हम क्या करेंगे कराई में हलका तेल दे देंगे जैसे आप देख सकते हैं इसके बाद गैस को चालू करेंगे अब गयास चालू है इसे थोड़ी दिल गर्म होने दें बहुत जादा तेल नहीं लेना है हलका तेल लेना है ताकि नुकसान ना करें और कराहिक गर्म होने के बाद हम इसमें सूजी डालेंगे लगबग लगबग 80-90 ग्राम और इसे क्या करेंगे धीमी फ्लैम में इसे फ्राई करेंगे फ्राई होने में थोड़ा टाइम लगेगा आप इसे धीरे धीरे हलका हलके हाथों से इसे चलाते रहें ताकि ये अच्छे से मिक्स होता रहे है आप देख सकते हैं कि ये धीरे धीरे इसमें कलर आ रहा है मिनस ये हो रहा है फौरा टाइम लगेगा इसमें और अच्छे से बनाने के लिए हमें अच्छे से fry करना पड़ता है नहीं तो यह कच्चा रह जाएगा और हमें पेट में नुक्सान पहुचा देगा तो इसे अच्छे से fry करना है इसमें कुछ भी mixing करना है बस इसे भी fry करना है आप देख सकते हैं कलर अच्छे से आ रहा है आप देख सकते हैं यह completely brown हो चुका है इसका मतलब इसमें अब हम materials डाल सकते हैं देखे दोस्तों मैं normal और एकडम फायदे मंद हलुआ बनाने जा रहा हूं और यह कोई भी बिमार रेक्ती खा सकता है और काफी यह मुलायम है इसमें हम कुछ भी mix नहीं करेंगे आप देखिए सबसे पहले हम जो mix करेंगे वो है यह देखे यह है चीनी और छोटी इलाइची का mix करके हम क्या कि इसको piece लिए हैं means जिससे आप रेक्ती बेलते हैं उससे आप इसे महिन कर सकते हैं मैं उसी से किया हूं और इसे आप इसमें mix कर लिए और कुछ नहीं डालना है इसे फिर अच्छे से mix कर लिए छोटी इलाइची और चीनी का बुकनी ठीक है इसे थोड़ी देर mix कर लिने के बाद आप इसमें क्या कीजिए चीनी गीजिए तो देखे चीनी अपने स्वाद के अनुसार आप डाल सकते हैं लेकिन हलुआ में कम चीनी होने से बिल्कुल भी स्वाद नहीं लगेगा खाने में ठीक है तो हम क्या करेंगे इसमें अब चीनी डालेंगे तो चीनी कितना डालना है मैं लियाथा लगबग लगबग 80-90 गराम तो उसमें डालूँगा 4 चमट चीनी आपकर अगर quantity जादा हो तो जादा चीनी डाल सकते हैं चीनी रानने से क्या होता है मीठास आता है और हलुआ मुलायम होता है तो आप देख सकते हैं अब फिर मैं इसे चलाऊंगा इसे थोरी देर चलाने के बाद बहुत सारे होंगे जो की इसे फ्राइ को ही खाना पसंद करते हैं मैं भी बहुत बार खाया हूँ ये फ्राइ को आप खा सकते हैं लेकिन इसमें चीनी ठ़्वरा मिक्स होने दे उसके बार कि ये याद रहे कि फ्लैम हमेशा धीमी यहाँ हलका धीमी से तेझ आप रख सकते हैं तेझ'RE नहीं करना है या बहुत medium से भी तेझने करना है बस धीमी यह उस से हलका तेझादा है आप कर सकते हैं का अपना अपना फ्लैम होता है बहुत सारे गैस बहुत जादा गैस निकालते हैं एक बार में या बहुत सारे इसे गैस होते हैं जो धीरे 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 गैस निकलते हैं तो आप उसके अनुसार तक सकते हैं हब आप देख सकते हैं कि चीनी इसमें धीरे धीरे गलने लगा है तो आप अगर चाहते हैं कि फ्राई ही खाना तो आप इसे ऐसे निकाल के कटोडी में निकाल के आप ठंडा होने दें उसके बाद आप इसे खा सकते हैं इसका अलग ही स्वाध होता है अगर आप मुलायम साव हलुआ खाना चाहते जिसमें पानी हम देंगे पानी देंगे लगबग लगबग 100 ग्राम में 300 ग्राम पानी मिलिलिटर तो आईए अब हम पानी देते हैं इसमें यह औरडी फ्राइ हो चुका है और इसे धीमी आँच में ही पकने दें हलुआ धीरे धीरे मुलायम होगा और पानी को सोखता रहेगा और इसे पकने दें अगर आप चाहते हैं कि इसमें ड्राइफ फ्रूट्स डाल दें तो ड्राइफ फ्रूट्स डाल सकते हैं लेकिंग वो मुलायम नहीं होगा, बिमार वेक्ति को खाने में प्रॉबलम होगा, जिनका गला दर्द हो रहा हो, यह मूँ में छाले हो, इसलिए ट्राइफ फुर्ट्स ना डालें अब आप देख सकते हैं, कि यह मुलायम हलुआ बन चुका है, देखे मैं कोई डेकोरेशन करके नहीं बता रहा, नहीं दिखा रहा हूँ, यह जो नॉर्मल घर में हम बना के खाते हैं, वैसा है, कोई यह दिखावा नहीं है, आप इस तरह का हलुआ बनाएं, खिलाएं, तो य इस नॉर्मल देखे, ऐसे काती है, देखे, नॉर्मल सा कट जागा, जबकि अभी भी डेस चालूँआ है, हलकी धीमी, यह देखे, कट जागा, इसका नॉर्मल एधम मुलायम हलुआ है, देखे, एधम मुलायम ना करा, ना यह, ठीक है? तो आप इससे बनाएं, इससे कोई भी बिमार बेक्ती खाएगा या आप भी नॉर्मल बेक्ती भी से खा सकते हैं इसमें कोई भी नुक्षान नहीं है ना जादा तेल है ना ड्राइफ रूस है ना कहीं गला माठकेगा ना धर्द होगा आराम से इसे खा सकते हैं ओके फ्रेंड्स तो वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें अपने रिलेटिव्स दोस्तों के साथ जरूर सेयर करें थैंक यू